हेलो एवरिवन आज हम इस वीडियो में करेंगे क्लास 6 के सब्जेक इंग्लिज के चैप्टर 2nd हाउ दर डॉक फाउंड हिमसेल्फ और न्यू मास्टर के सभी इंपर्टेंट मेनिंग्स और साथ ही करेंगे पूरे चैप्टर की समरी तो फटाफर से स्टार्ट करते हैं वीडियो को वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी से ये रिक्वेस्ट है यदि अभी तक आपने इस कुल राज थियोरी के चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहा है तो सब्सक्राइब करें और बैल आइकम बे क्लिक करें ताकि आपको टाइम टे टाइम और भी सब जिसके इंपर्टेंट वीडियोस मिलते रहें तो सबसे पहले समझेंगे इस पूरे चैप्टर की समरी को एक समय कुट्ते भेडियू की तरे जंगल में रहते थे वे स्वैम ही अपने मालिक थे फिर एक दिन एक ऐसा कुट्ता हुआ जिससे यह जीवन पसंद नहीं आया हमेशा अपने भोजन की तलाश में रहना उसे पसंद नहीं था अपने इसे अधिक शक्ति सालियों से दर्ते दर्ते वेह परिशान हो गया था उसने इस समस्या के बारे में सोचा फिर उसने किसी ऐसे की नौकरी करने का निश्चे किया जो सबसे अधिक शक्ति साली हो वेह चलता गया उसे एक बड़ा भेडिया मिला भेडिये ने पूछा वेह कहा जा रहा था तो कुत्ते ने बताया कि वेह नौकरी की तलाश में है उसने भेडीय से पूछा कि क्या वह उसका मालिक बनना चाहेगा भेडीय ने उसे अपनी सेवक के रूप में स्विकार कर लिया चलते चलते उनका सामना एक रीड से हुआ रीच को देखकर भेडीय च्छारी में छिब गया कुट्टा बड़ा हैरान हुआ उसने भेडिये से पूछा कि क्या बात है भेडिये ने कहा कि रीच उन दोनों को खा सकता है जब कुट्टे को लगा कि रीच भेडिये से अधिक शक्ति साली है तो उसने भेडिये को छोड़ दिया रीच का सेवक बनने के लिए उसके पाथ चल चल रहा था। की तरे उसके साथ रह रहा है और वे किसी अन्य को अपना मालिक नहीं मानता है तो ये थी इस पूरे चेप्टर की समरी अब देखेंगे इसकी important meaning first meaning है master master यानि मालिक second meaning है walls यानि भेडिये next meaning है until until यानि जब तक next meaning है sick sick यानि बीमार next meaning है ill pleased यानि खुश नहीं होना next meaning है frightened यानि डरा हुआ next meaning है stronger stronger यानि शक्ति साली next meaning है over यानि उपर next meaning है kinsman यानि रिष्टेदार next meaning है fierce यानि भेंकर या डरावना next meaning है take up service with यानि साथ सेवा लेना next meaning है agreed upon यानि परसहमती next meaning है sniffed यानि सूंगा next meaning है darted यानि चल्दी से चले गए next meaning है quickly off यानि जल्दी से next meaning है bushes यानि जाडिया next meaning है beer यानि भालू या reach next meaning है readily यानि आसानी से next meaning है come over you यानि तुमसे प्रभावीत next meaning है fill यानि न्यूक्त होना next meaning है come up यानि उपर आओ next meaning है mooing मुईंग यानि राम्भना next meaning है loudly यानि जोर जोर से या चिल्लाना next meaning है panic यानि घब्राहट next meaning है hastily यानि जल्दी से next meaning है strongest beast यानि सबसी मजबूत जानवर next meaning है complain यानि सिकायत next meaning है orphaned यानि नुक्सान पहुचाना next meaning है sudden यानि अचानक next meaning है dared यानि हिम्मत next meaning है great roar यानि महान धाहार next meaning है इस्त्रक यानि मारना next meaning है angrily यानि गुसे से next meaning है paw यानि पंजा next meaning है ameer bear cliffs यानि नंगी चटानों के बीच next meaning है begin यानि शुरू हुआ next meaning है quickly यानि चुक्चा next meaning है surprise यानि आश्चरे चकित next meaning है trouble यानि मुसीबत next meaning है faithfully यानि इमानदारी से thanks for watching अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें और शेयर करें और ऐसे ही और भी बहुत सारे useful वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरू करें